के कैबिनेट मंत्री धन सिंह रावत ने के-न्यूज से बातचीत के-न्यूज इंडिया से बातचीत की और प्रदेश में पहली बार डोज के टीकाकरण का काम पूरा हो चुका है, ये भी कहा। जल्द दूसरी डोज का काम भी पूरा कर लिया जाएगा और प्रदेश में आई आपदा से उत्तराखंड को भारी नुकसान भी हुआ है। तीस नवंबर को एक बार फिर गृह मंत्री अमित शाह उत्तराखंड के दौरे पर नए सौगात देंगे।
Delhi के विज्ञान भवन में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की बैठक हो रही है। तमाम प्रदेशों के स्वास्थ्य मंत्री भी मौजूद रहेंगे। उत्तराखंड सरकार से कैबिनेट मंत्री धन सिंह रावत हमारे साथ हैं। सर, आज की बैठक की बात करें अगर विज्ञान भवन, क्या कुछ होने वाला है?
देखिए, आज भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय ने पूरे देश के स्वास्थ्य मंत्रियों को आज बुलाया है। तीन घंटे बैठक चलने वाली है और मुझे बड़ी खुशी है कि देश के स्वास्थ्य मंत्री जी भी, देश के प्रधानमंत्री जी ने भी उत्तराखंड को बहुत शाबाशी दी है कि हमने पहली डोज जो वैक्सीनेशन की थी वो पूरी कर ली है। हंड्रेड परसेंट जो है अपने राज्य में पूरा हो गया है। सेकेंड डोज भी हमारे यहाँ लगभग फिफ्टी परसेंट हो गई है और हमारा टारगेट है कि हम दिसंबर तक हंड्रेड परसेंट लोगों को जो है दूसरी वैक्सीन वैक्सीन डोज भी लगा देंगे। सबसे बड़ी बात यह है कि अभी प्रधानमंत्री जी ने बनारस से एक आत्मनिर्भर भारत के लिए, स्वास्थ्य विभाग के लिए लगभग अड़सठ हज़ार करोड़ रुपए के एक स्कीम लॉन्च की है और उसका आज पूरा प्रेजेंटेशन भी होने वाला है। वैक्सीनेशन की तैयारियों के लिए भी राज्यों के आज केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जी समीक्षा कर रहे हैं और हमारा प्रयास ये है कि हम स्वास्थ्य के क्षेत्र में और अच्छा काम करें। अभी हमको भारत सरकार ने तीन मेडिकल कॉलेज भी दिए हैं और जल्दी हम उन मेडिकल कॉलेजों का भूमि पूजन करके काम शुरू करने वाले हैं।
तीस नवंबर की, तीस अक्टूबर की बात करें तो गृह मंत्री अमित शाह जो है वहां पे पहुंच रहे हैं। इससे पहले भी आपदा को, जिस तरह से आपदा आई थी उसका उन्होंने निरीक्षण किया था। किस तरह से आप इसे देखते हैं?
देखिए, तीस तारीख को हमारे देश के गृह मंत्री और सहकारिता मंत्री माननीय अमित शाह जी आ रहे हैं और एक बहुत बड़ा कार्यक्रम हम मुख्यमंत्री घसियारी कल्याण योजना का उनके द्वारा लॉन्चिंग करा रहे हैं। और उत्तराखंड के इतिहास में लगभग साढ़े सात लाख महिलाओं जो हमारी घास काटते हैं उनके लिए हमारी सरकार ने एक बहुत ऐसी स्कीम बना रखी है, उसकी वो लॉन्चिंग करने जा रहे हैं उस दिन और हजारों लोग उस कार्यक्रम में उस दिन भाग लेने वाले हैं।
खासतौर पर जो टारगेट आप बता रहे हैं कि दिसंबर तक दूसरी डोज का भी प्रावधान किया गया, जो आपदा आई आपको लगता है इससे काफी कुछ फर्क पड़ा है? भारी नुकसान खासतौर पर उत्तराखंड में देखने मिला है, डैमेज कंट्रोल होना मुश्किल हो रहा है कहीं ना कहीं।
देखिए, आपदा तो इस समय वाकई बहुत दर्दनाक हमारे राज्य में आई है और काफ़ी नुकसान हमारे राज्य को हुआ, चाहे कृषि का हुआ, चाहे हमारे मकान लोगों के काफ़ी सड़कें हमारी काफ़ी टूट गई हैं, बिजली का है, पानी का है, काफ़ी नुकसान हुआ है। लेकिन मैं प्रधानमंत्री जी का धन्यवाद दे रहा हूं कि तुरंत हमको तीन सेना के हेलीकॉप्टर उन्होंने भेजे, हजारों लोग उसमें रे, हमने रेस्क्यू करके वापस उनके घरों में भेजे हैं। और केंद्रीय जो है एक सर्वेक्षण टीम भी प्रधानमंत्री जी के द्वारा भेजी गई, वहाँ की पूरा वो सर्वे करके आ गए हैं कि कितना नुकसान हुआ है।
तो ये थे धन सिंह रावत जो साफ तौर पर कह रहे थे कि जो आपदा उत्तराखंड में आई उससे भारी नुकसान जरूर हुआ है, लेकिन फिर भी सरकार की कोशिश है कि लोगों को सेकेंड डोज भी तय समय पे दिया जा सके। कैमरामैन दीपक शर्मा के साथ अमित दुबे, के-न्यूज, Delhi.